शिमला में खुदाई के दोरान मिला नरकंकाल चारों तरफ पत्थर की दिवार और बीच में मिला कंकाल क्या किसी को दफन किया गया था या दी गई थी सजा राजदानी शिमला के शोगी में बन रहे नई पंचायत भवन की खुदाई के दोरान एक नरकंकाल मिला है ये कंकाल कई वर्षों पुराना बताया जा रहा है पुलिस ने कंकाल को कबजे में लेकर फोरेंसिक जांच के लिए भेजा है फोरेंसिक जांच में कार्बन डैटिंग के माध्यम से ये पता लगाया जा सकता है कि आखिर ये नरकंकाल कितना पुराना होगा शोगी बाजार के नजदीक नए पंचायत भौन के निर्मान के लिए खुदाई का काम चल रहा था पंचायत भौन की खुदाई के दोरान जमीन में काफी नीचे ये कंकाल नजराया इस कंकाल के चारों तरफ पत्थर की दीवार बनी हुई है पत्थरों की दीवार के बीच नरकंकाल को देखकर वहां के लोगों में हड़कंप मच गया जिसके बाद वहां लोगों की भीड एकत्र हो गई फिलाल अब खबर ये है कि पुलिस ने कंकाल को कबजे में ले लिया है और इसका पता लगाया जा रहा है हालां की ये पता तो चल गया है कि ये कंकाल किसी इनसान का है लेकिन अब कार्बन डेटिंग का सहरा लिया जाएगा कंकाल को फोरेंसिक जांच के लिए भीज दिया गया है अब कर दो जाएगा झाल कि ये लिए खब हुआँ है कि बाल कि लोगएगा जड़ इनसान के लिए है हाल कि आल दो को जाएगा ले गदित है झाल झाल झाल